सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के बाजार के साथ में। तो सिचुएशन आपके सामने देख सकते हैं, निफ्टी में 124 पॉइंट्स का फॉल है, यानी आधे प्रतिशत के आसपास का फॉल है। निफ्टी बैंक भी आधे प्रतिशत के साथ में नीचे है। मिड कैप को देखें तो कुछ गिरावट यहाँ पे नहीं थी। स्मॉल कैप्स ने तेजी के साथ में क्लोजिंग दी है। तो इंडेक्स जो गिरा आज के दिन, निफ्टी गिरा क्योंकि कल जो यूएस के बाजार थे उनमें प्रेशर वाली सिचुएशन थी। क्यों थी? इसराइल और ईरान के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है उसके एस्केलेशन होने की एक्सपेक्टेशन में, क्योंकि इसराइल अटैक मोड में है, हो सकता है अटैक कर दे और बात आगे बढ़ जाए, तो इस वजह से ये थोड़ा सा प्रेशर हमको आज के दिन बाजार में दिखाई दिया है। तेजी के स्टॉक्स फिर भी हम देख सकते हैं कुछ हद तक ज़्यादा थे मंदी के स्टॉक्स के कंपैरिजन में। सेक्टर्स को देख लेते हैं। मीडिया तेज था, बाकी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं था। सबसे ख़राब आईटी ने परफॉर्म किया है, ढाई प्रतिशत इंडेक्स नीचे आ चुका है। सरकारी बैंक्स भी आज के दिन डाउन थे। निफ्टी 500 में देखते हैं कौन कौन सी कंपनीज में तेजी मंदी है। तो तेजी में इंटरेस्टिंग कुछ इन्वेस्टमेंट के हिसाब से तो स्टॉक देखने को नहीं मिलते, बाकी ट्रेडिंग के हिसाब से आप इनको चेकआउट कर सकते हैं मोमेंटम के हिसाब से। लूजर्स में देखें तो के ई आई फोर परसेंट के आसपास नीचे है। अब कल देखिए दोस्तों, हमने डिस्कस की थी एक बड़ी न्यूज़ मोतीलाल ओसवाल की एक रिसर्च रिपोर्ट थी, और जिसमें हमने ये देखा कि ये जो कंपनीज़ हैं, पॉलीकैब है, के ई आई है, आर आर केबल है, ये अच्छा परफॉर्म कर सकती है, इनके स्टॉक्स को अभी बाय कर लेना चाहिए और टारगेट्स भी उसमें गिवन थे। बट हम रिसर्च रिपोर्ट को टारगेट्स की वजह से या बाय करने की वजह से नहीं देखते, उसके अंदर जो मटेरियल होता है उसके हिसाब से देखते हैं। तो वहाँ पे काफ़ी कुछ जानकारी हमको मिली, किस कंपनी के पास में कितना मार्केट शेयर है, आगे चल के क्यों ये कंपनी और भी बड़ी बन सकती है। तो उसकी जानकारी के लिए चाहे तो आप पिछले वीडियोस को देख सकते हैं। बाकी टारगेट्स के बहकावे में आके निवेश नहीं करना चाहिए, वो आपको पता ही है कि बाय करने की कॉल देते हैं उसके बाद में कौन बेच कर निकलता है, तो वो चीज़ आप इसमें यहाँ पे होता हुआ देख सकते हैं। इसके बाद में इन्फोसिस ने साढ़े तीन परसेंट की मंदी के साथ में क्लोजिंग दी है। एम्फेसिस भी एक आईटी कंपनी है जो नीचे आके बंद हो चुकी है। इसके बाद में निफ्टी सौ में देखते हैं तो यहाँ पे एचएल ने अच्छा परफॉर्म कर दिया, ढाई प्रतिशत के साथ में ऊपर है। डिस्कस किया था कि यहाँ पे इन कंपनीज में तेजी बननी चाहिए, बन सकती है। H L O, B D L O, explosive chemical वाली कंपनीज हो तो उनके स्टॉक सभी काफ़ी सही परफॉर्म करे, जैसा कि हमने एक्सपेक्ट किया था। जियो फाइनेंस ने सही परफॉर्म कर दिया, दो परसेंट के आसपास की तेजी है, क्योंकि एक तो मोमेंटम के सपोर्ट पे था कल जो हमने डिस्कस किया था, प्लस ब्लैक रॉक के साथ में एक अच्छी न्यूज़ आ चुकी है इस कंपनी की, इस वजह से। लूजर्स में देखें तो इन्फोसिस है, साथ में LTIMindtree भी तीन परसेंट के साथ में नीचे है, चोला फाइनेंस भी दो तीन परसेंट के साथ में नीचे आके बंद हो चुका है। अब देखिए दोस्तों, एक बड़ी न्यूज़ ये है स्मॉल कैप के लिए, क्योंकि स्मॉल कैप ने अच्छा परफॉर्म कर दिया आज के दिन, उसके पीछे का ये रीज़न आप मान के चल सकते हैं। आपको बताइए स्मॉल कैप की जो कंपनीज थी, इंडेक्स था वो गिर रहा था, क्योंकि ये डर था कि आगे चल के कुछ ना कुछ रूल नहीं लेकर आ जाए SEBI, जिसकी वजह से लिक्विडिटी या फिर जो पैसे इनके अंदर आना कम हो जाए, तो उसकी वजह से स्टॉक्स नीचे थे। तो स्ट्रेस टेस्ट हमने देखा, रिपोर्ट हमने देखी इसकी पहली वाली, उसके अंदर हमने देखा कि कौन सी म्यूचुअल फंड के पास में कितनी लिक्विडिटी है, कितने समय में पूरे पोर्टफोलियो के आधे पोर्टफोलियो को वो खाली कर सकते हैं। अब देखिए हर 15 डेज़ में ये रिपोर्ट आएगी। एंड मैंने आपको ये भी कहा था कि पहली रिपोर्ट को देखने के बाद में कोई रूल एंड रेगुलेशंस नहीं बनेंगे, कुछ तीन चार पाँच दस रिपोर्ट्स कम से कम SEBI देखेगा, उसके बाद ही कुछ ना कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लाने की कोशिश करेगा अगर उनको लगता है तो। अब यहाँ पे देखिए अच्छी न्यूज़ ये है कि लिक्विडिटी इंप्रूव हो चुकी है स्मॉल कैप फंड्स की, यानी जैसे कोई फंड है जिसको 50 परसेंट पोर्टफोलियो सेल करने में, बेचने में 25 दिन लगते थे, अब वो 20 दिन में उसको सेल कर सकते हैं। अब ये और इम्प्रूव होगी, 15 डेज होगा, तो 15 डेज के अंदर फिर क्या होगा आगे चल के, ऐसा कुछ मुझे लग रहा नहीं कि SEBI कुछ ना कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस लाने की कोशिश करेगा। तो ये अच्छी न्यूज़ है। इसी वजह से आपने देखा स्मॉल एंड मिड कैप जो कंपनीज थी, फंड भी हम बोल सकते हैं, जो इंडेक्स हम बोल सकते हैं, उनके स्टॉक्स में इंडेक्स में अच्छी तेजी बनी है। कुछ कंपनीज को देखते हैं। इन्फोसिस आप देखोगे तो साढ़े तीन परसेंट या फोर परसेंट की मंदी के साथ में आज के दिन बंद हो चुका है। टेक्निकल्स को देखने से पहले एक न्यूज़ मैं आपको बताना चाहूँगा जिस वजह से स्टॉक अभी नीचे है। नंबर्स इसके आने वाले हैं कुछ दिनों बाद, उसका प्रीव्यू अभी आ चुका है, हर वेबसाइट ने इसको पब्लिश किया है। प्रीव्यू जब अच्छा आता है या फिर हम बोल सकते हैं एक्सपेक्टेशन जब अच्छी आती है तो आपको पता ही है स्टॉक नंबर से पहले ऊपर आते हैं। एक्सपेक्टेशन ही खराब आती है तो नंबर से पहले स्टॉक नीचे आते हैं। अब फिर वो पता चलता है नंबर्स में कि एक्सपेक्टेशन सही में ख़राब थी, जो वैसी रिजल्ट या वैसे नंबर्स कंपनी ने दिए या फिर नहीं दिए। तो अभी एक्सपेक्टेशन इससे ख़राब है, इस वजह से काफ़ी बुरी तरह से स्टॉक नीचे आके बंद हो चुका है। अब देख सकते हैं रेवेन्यू कंपनी का डिप करेगा सेकंड स्ट्रेट क्वार्टर, यानी पिछले क्वार्टर के अंदर भी आपको रेवेन्यू इसका डिप करता हुआ देखने को मिला था, इस क्वार्टर में भी इसका जो रेवेन्यू है वो आपको डिप करना, डिप करता हुआ देखने को मिलेगा, यानी नीचे जाता हुआ देखने को मिलेगा। गाइडेंस की बात करें तो वो भी कुछ खास देखने को नहीं मिलेगी। अब गाइडेंस की भी एक्सपेक्टेशन यहाँ पे हो चुकी है। अब देखिए दोस्तों, गाइडेंस अगर अच्छी आ जाती है तो फिर आप मान के चलो स्टॉक ऊपर जाएगा, क्योंकि बाजार की एक्सपेक्टेशन गाइडेंस की भी अच्छी नहीं है, साथ में रेवेन्यू डिप करने की एक्सपेक्टेशन है, तो रेवेन्यू तो आई थिंक डिप होगा, लेकिन गाइडेंस में अगर कुछ अच्छा सुनने को मिल गया तो स्टॉक आपको ऊपर जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो इसकी वजह से स्टॉक आज के दिन अंडर परफॉर्म कर चुका है। अब देखिए यहाँ पे चार्ट को देख लेते हैं। सिंपली आप देखोगे वीकली चार्ट को तो आपको दिखाई देगा ब्रेक डाउन। इस पैटर्न में स्टॉक चल रहा था, ये सपोर्ट रेसिस्टेंस, बट इसने यहाँ से इसको ब्रेक डाउन कर दिया है। तो ब्रेकआउट होता है तो तेजी एक्सपेक्ट करते हैं और ब्रेकडाउन होता है तो फिर हम गिरावट को एक्सपेक्ट करते हैं। अब देखिए यहाँ पे स्टॉक और गिर सकता है अगर इसने ब्रेकडाउन दे दिया है तो उस हिसाब से हम एक्सपेक्ट यहाँ पे करेंगे।
तो अगला सपोर्ट इसका कहाँ पे है? तो ये कुछ पॉइंट थे जो सपोर्ट बने थे, आप इसको देख सकते हैं, यहाँ से अच्छी तेजी, इस सपोर्ट से ही अच्छी तेजी, यहाँ पर भी एक सपोर्ट इसने लिया, इस सपोर्ट से स्टॉक अच्छी तेजी दिखा दिया। तो ये जो सपोर्ट है अब इसको नियर बाय सपोर्ट मानना चाहिए, जो कि है वन थ्री फाइव ज़ीरो रुपीज़ का, तेरह सौ पचास रुपीज़ का। अब देखते हैं नंबर से पहले पहुंचता है या नहीं पहुंचता है, या फिर नंबर्स कैसे आते हैं। नंबर्स अगर ख़राब आते हैं तो फिर उस हिसाब से स्टॉक रिएक्ट करेगा, अच्छे आ जाते हैं तो फिर स्टॉक में तेज़ी बनेगी। तो रिजल्ट के ऊपर बैट कोई लेना चाहता है तो वहाँ पे देखेगा इस स्टॉक को। बाकी किसी को श्योरिटी चाहिए कि चलो नंबर्स देख लेते हैं तो नंबर्स का वेट करना सही होगा। बाकी अच्छी कंपनी है लॉन्ग टर्म के हिसाब से, स्लो ग्रोथ है थोड़ी सी टी सी एस इन्फोसिस में, और विप्रो के अंदर भी स्लो ग्रोथ है। अगर आपको देखना है इसी कैटेगरी में कुछ अच्छी कंपनी जो टॉप फोर कंपनीज या टॉप थ्री फोर फाइव कंपनीज में से हो, तो एच सी एल टेक के अंदर अच्छी ग्रोथ आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं और उसके अंदर अच्छी ग्रोथ आती भी है, तो उसके हिसाब से आप देख सकते हैं एच सी एल टेक को। बाकी किसी कंपनी को जो बड़ी कंपनी ब्लू चिप कंपनी उसको गिरावट पे खरीदना है जिसमें अच्छी डिविडेंड यील्ड भी है, तो फिर आपको ये जो स्टॉक है इसको देखना चाहिए, इन्फोसिस को देखना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं LTIMindtree के बारे में, जिसमें आप देख सकते हैं थ्री परसेंट के आसपास का फॉल है। तो कल हमने डिस्कस किया था इस कंपनी को, कल मैंने खुद ने कुछ स्टॉक्स ऐड किए थे और एक्सपेक्टेशन भी की थी कि नीचे आएगा उस लाइन पे तो और कुछ एडिंग मैं वहाँ पे करूँगा। अब देखिए एकदम से तीन परसेंट कैसे गिर गया, क्योंकि बाकी जो स्टॉक है जैसे चलो ठीक है कोफोर्ज भी गिरा था, लेकिन परसिस्टेंट और ये जो कुछ कंपनीज है आईटी में वो इतनी डाउन नहीं गई थी। इन्फोसिस में बड़ी गिरावट आई क्योंकि उसकी न्यूज़ थी। अब यहाँ पे भी दोस्तों एक न्यूज़ है जिसको लेकर स्टॉक नीचे आ चुका है। सिंपली आप देख सकते हैं जो मर्जर हुआ था इस कंपनी के बीच में या इस कंपनी में और माइंडट्री के बीच में, उसके बाद में क्या है, जो कंपनी के सीनियर लेवल के जो एम्प्लॉयज़ हैं वो एग्जिट कर रहे कंपनी से, रिज़ाइन दे रहे। अब वो चीज़ कंटिन्यू अभी भी बनी हुई है। एक लेटेस्ट रेजिग्नेशन देखने को मिला है जिसकी वजह से स्टॉक अंडर परफॉर्म कर चुका है। एक रिपोर्ट भी इसको लेकर आ चुकी है जो कि आप यहाँ पे आगे चल के देख पाओगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे मेंशन कर रखा है ये रेजिग्नेशन इफेक्टिव अप्रैल 15 से भारत की पांचवी लार्जेस्ट आईटी सर्विसेज कंपनी है मार्केट कैप के हिसाब से मर्जर के बाद में। इसमें एक और लेटेस्ट रेजिग्नेशन आप देख सकते हैं मिस्टर पंकज चुग का, एंड इसके साथ में ये भी नाम आप पढ़ सकते हैं। दोनों ने रेजिग्नेशन दिया है और पोस्ट आप देख सकते हैं एग्जीक्यूटिव वाइस प्रेसिडेंट की ग्लोबल सेल्स। तो ये रेजिग्नेशन देखने को मिला है। इसके साथ में हम आगे चले तो आप सिंपली देखोगे तो इससे पहले और कुछ नाम यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं जिन्होंने रेजिग्नेशन दिया था।
पोस्ट आप देखोगे तो सीएफओ की पोस्ट है, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर की पोस्ट है यहाँ पे। एंड उससे पहले भी कुछ नेम्स यहाँ पे आप रीड कर सकते हैं। अगर मैं आपको थोड़ा सा ईजी फॉर्मेट के अंदर दिखाऊं तो डेट वाइज आप यहाँ पे देखोगे तो अब अक्टूबर 2023 में head retail and CPG resignation हुआ था। उसके बाद में चीफ मार्केटिंग ऑफिसर का साथ में ही रेजिग्नेशन हुआ था। हेड अमेरिका रीजन, उसके बाद में आप देखोगे हेल्थ एंड लाइफ साइंसेस के जो हेड थे, बीएफएसआई के head, cyber security and CFO. तो जो टॉप लेवल की जो एम्प्लॉयज़ हैं जिनके ऊपर कंपनी डिपेंड करती है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, ये कंपनी प्रोफेशनली मैनेज्ड कंपनी है, मतलब इसका कोई एक प्रमोटर नहीं है, जैसे बजाज ग्रुप का बजाज फैमिली है, डीमार्ट का आर के दमानी है, रिलायंस का अंबानी ग्रुप है, तो ऐसा कुछ यहाँ पे नहीं है। यहाँ पे ये जो कंपनी है प्रोफेशनली मैनेज्ड कंपनी है, इसको जो प्रोफेशनल टीम होती है वो चलाती है। तो जब टीम के सदस्य रेजिग्नेशन देंगे तो वहाँ पे फिर वो डर रहता है बाज़ार को कि आगे चल के कैसी कंपनी अपनी प्रॉफिटेबिलिटी को इंक्रीज़ करेगी, कैसी कंपनी आगे बढ़ेगी। कंपनी बंद नहीं होगी, कंपनी ख़राब नहीं होगी, लेकिन हाँ जो ग्रोथ आती है उसको देने में कंपनी को थोड़ा सा ट्रबल फेस करना पड़ेगा। ये यहाँ पे एक मुद्दा बन चुका है। अब इसमें आप देख सकते हैं ये जो चीज़ें हो रही है मर्जर के बाद में हो रही है। अब ये मर्जर के बाद में दोस्तों ये एक्सपेक्ट मैंने भी किया था, बट इतना एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतने ज़्यादा रेजिग्नेशन हो जाएगी, कि मर्जर के बाद में कॉन्फ्लिक्ट आ जाते हैं कि एलटीआई कंपनी का जो कोई सीनियर होगा, माइंडट्री का भी कोई सीनियर होगा, तो अब दो कंपनी के अंदर दो सीनियर है सेम पोस्ट पे, बट अब ये एक ही कंपनी बन चुकी है, तो दोनों में से एक को तो कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, अपनी जो पोस्ट है उसको छोड़ना पड़ेगा, पोजीशन है उसको छोड़ना पड़ेगा। तो वो उस वजह से क्या होता है, कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है। साथ में और भी चीज़ें चलती रहती है, यहाँ पे पॉलिटिक्स भी होती रहती है इन कंपनीज़ में, जो आईटी कंपनीज़ है, एमएनसी कंपनीज़ है। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे बाज़ार हो चुका है थोड़ा सा कॉशियस। अब इसके ऊपर एक research रिपोर्ट भी निकाली है जेफरीज़ ने, जिसको आप यहाँ पे देख सकते हैं। जेफरी ने इस पॉइंट को हाईलाइट किया है कि जो रेजिग्नेशन हो रहे हैं इतने सारे, इसकी वजह से कंपनी को थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा रेवेन्यू सिनर्जीज को यूज़ करने में, यानी जो मर्जर हुआ है उसका बेनिफिट उठाने में कंपनी को थोड़ा सा ज़्यादा समय लगेगा जितनी एक्सपेक्टेशन यहाँ पे की गई थी, क्योंकि जितने रेजिग्नेशन हो गए उतना ही कंपनी को समय लगेगा नए उस पोजीशन पे, उस पोस्ट पर हायर करने के लिए, और उसके साथ में फिर वो चीज़ें मैनेज करने के लिए, सब चीज़ों को ढलने के लिए। तो ये चीज़ आप इसमें नोट करके चल सकते हैं। बट ठीक है, उसके बाद भी मैंने यहाँ पे कुछ STOCKS ऐड किए हैं, मतलब जो कल मैंने आपको बताया था कि ये अगर पहुँचता है नीचे तो कुछ STOCKS मैंने यहाँ पे कल भी लिए थे, आज भी लिए हैं।
जस्ट स्टडी पर्पज़ के लिए, सीखने के हिसाब से कि मैं किस तरह से बाय एंड डिप करता हूँ, किस तरह से कोई कंपनी के अंदर बैड न्यूज़ आती है टेम्प्रेरी बेसिस पे तो उसका फ़ायदा उठाते हैं। वो जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ, आपको नहीं खरीदना है अगर आपको नहीं है कंपनी पसंद। और भी काफ़ी सारी कंपनीज है बाज़ार में, अच्छी अच्छी IT companies है, वहाँ पे आप ध्यान दे सकते हैं। जस्ट काफ़ी लोग कमेंट करते पूछते हैं कि जो लेवल आपने बताए थे वहाँ पे आप खुद भी खरीदारी करते हो या फिर नहीं, तो उसका आइडिया मैं आपको देने की यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ। अब देखिए दोस्तों, शॉर्ट टर्म में तो हाँ ये स्टॉक हो सकता है अच्छा परफॉर्म नहीं करे। नंबर्स में अगर कुछ होता है, एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा नंबर्स आते हैं, जो कि 24 अप्रैल को इसके आएंगे नंबर्स, तो हो सकता है कुछ अच्छा हो जाए। नहीं तो बाज़ार की एक्सपेक्टेशन तो है ही ख़राब और स्टॉक का प्राइस भी ख़राब है, तो जो बैड न्यूज़ है वो प्राइस इन हो रही है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर मुझको ये कंपनी पाँच हज़ार पे पसंद थी तो अभी छियालीस सौ पर और पसंद आनी चाहिए, क्योंकि कंपनी चेंज हुई नहीं है। ये कुछ ट्रबल्स हैं, पॉइंट है IT companies में, मैं काफ़ी समय से देख रहा हूँ, आपको पास्ट का डेटा बता दूंगा, एचसीएल टेक में भी ऐसा काफ़ी बार हो चुका है। तो ठीक है, ये सब चीज़ें मुझे पता है टेम्प्रेरी बेसिस की है, तो मैंने खरीद लिया। एंड अगर नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में वापस से ये तीन चार परसेंट गिर जाता है तो मैं और इसमें एडिंग कर दूंगा। तो इस तरह से आपको कमिटमेंट करना पड़ता है कंपनी के साथ में, तभी आपका जो प्राइस है वो काफ़ी अच्छा होता है। जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था कि काफ़ी लोग क्या करते हैं कि एक कंपनी चुनी, बीस परसेंट गिरा, कुछ ले लिया स्टॉक, फिर और गिरा, कुछ नहीं लिया, फिर वो डर गए उस कंपनी में, फिर बी दूसरी कंपनी खरीदी, वो गिरा पंद्रह परसेंट ऊपर से, उसमें खरीद लिया, फिर वो और गिरता है, कुछ नहीं किया, उसमें डर गए, फिर सी कंपनी। तो ऐसे करके आपकी जो प्राइस है ना वो सारी कंपनीज की, सारे स्टॉक्स की एग्जाम्पल लेके चलूँ मैं तो वो यहाँ पे रहती है। वो स्टॉक फिर वो गिर जाता है, फिर आपका टोटल पोर्टफोलियो डाउन रहता है, फिर वो स्टॉक बढ़ते हैं तब भी आपका पोर्टफोलियो प्लस में नहीं आता है, फिर वो एकदम से फिर गिरते हैं, तो ऐसे काफ़ी समय लगता है। तो कंपनीज कम हो, लेकिन जिनमें कन्विक्शन आपका है अच्छा, उसको जितना नीचे स्टॉक जाता है उसको फॉलो करोगे तो ही अच्छे एवरेज बन पाएगी, अच्छी होल्डिंग्स आपके पास में आ जाएगी। और वो डिफ़िकल्ट है पहली चीज़ तो, क्योंकि नए आप हो तो कन्विक्शन आना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। सेकंड, पैसे इतने होते नहीं है, तो ये सारी चीज़ें मैनेज करके चलनी पड़ती है। एंड आप क्या कर रहे हो इस कंपनी में, चाहे तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। देखते हैं दोस्तों आगे चल के कि ये जो फोर सिक्स डबल ज़ीरो का लेवल बचता है या टूटता है। अगर इन्फोसिस की तरह टूटता है तो आगे चल के डिस्कस करेंगे, आगे जो लेवल्स बनेंगे। बाकी अभी तो ये सिचुएशन है, देखते हैं आगे चल के क्या यहाँ पे पैटर्न बनते हैं। अगेन दोस्तों मैं आपको कहना चाहूँगा ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है, क्योंकि ये स्टॉक नीचे आता है तो मेरा नुकसान होगा, कंपनी डूब जाती है तो पैसे मेरे डूबेंगे, कंपनी ऊपर जाती है स्टॉक दस गुना होता है तो पैसे मेरे बनेंगे। तो वो सब चीज़ें आपको सोच के चलनी है। video पसंद आता है तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। पिछले वीडियोस को भी चेकआउट कर लेना, जिसमें हमने काफ़ी सारी कंपनीज़ को डिस्कस की है, काफ़ी बड़ी बड़ी न्यूज़ हमने यहाँ पे बातचीत की है कंपनीज़ को लेकर, तो उसको चाहे तो चेकआउट कर सकते हैं। व्हाट्सएप लिंक मैं आपको दे चुका हूँ डिस्क्रिप्शन में, कमेंट्स में चेक कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी और अपडेट के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।